नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Job luck पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे REET 2021 के Online Form के बारे में। जहां दोस्तों REET 2021 का Online Form आप अपने मोबाइल या पीसी से किस प्रकार से फिलअप कर सकते हैं बिना किसी मिस्टेक को किए, यानी step by step without mistake registration से प्रिंट तक संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में आपको दी जाएगी। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट की, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और पास में स्थित बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें, जिससे REET 2021 से संबंधित हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन समय रहते आपको मिल सके। दोस्तों REET 2021 का Online Form भरने के लिए आप पीसी या मोबाइल में जिस भी ब्राउज़र को यूज़ कर रहे हैं सिंपली आपको उसको ओपन करना है। Then इसके गूगल के सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और इसको ब्राउज कर लेना है। जैसे ही आप माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को ब्राउज करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह की ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है Raj edu board dot Rajasthan dot G O V dot in, इस लिंक पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं आप board of secondary education Rajasthan की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं। और फ्रेंड्स इस पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पे REET 2021 का सेक्शन देखने को मिलता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। अब यदि फ्रेंड्स आप इस फॉर्म को पीसी से भर रहे हैं तो कंटिन्यू कीजिए, यदि मोबाइल से भर रहे हैं तो पहले इन थ्री डॉट्स पर क्लिक करके अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट कर लीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है आप इस फॉर्म को दो स्टेप में फिल करेंगे। पहला स्टेप होगा आपका register and generate fee challan for REET 2021 का, यानी पहले स्टेप में आप इसका पेमेंट करेंगे और दूसरा स्टेप होगा आपके ये फील एप्लीकेशन फॉर्म का। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप फ्यूचर में कभी इस एग्जाम फॉर्म को फिर से रिप्रिंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रीप्रिंट एग्जाम फॉर्म पर क्लिक करके कर सकते हैं। उसी के साथ मान लीजिए कि अगर आपका पेमेंट किसी समय कहीं पे अटक जाता है, होता नहीं है, तो आप अपने पेमेंट का स्टेटस यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। और इन फ्यूचर अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन या चालान नंबर भूल जाते हैं तो आप फॉरगॉट रजिस्ट्रेशन पर आकर अपना चालान नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इसके फॉर्म को भरना। तो सबसे पहले अपन यहाँ पे लिंक एक पे यानी register and generate fee challan for REET 2021 पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कैंडिडेट नेम में अपना नाम टाइप करना है, उसके बाद फादर का नेम टाइप करना है, उसके बाद मदर का नेम टाइप करना है, उसके बाद डेट, मंथ और ईयर को सेलेक्ट करते हुए अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। ध्यान रखें आप ये सारी की सारी डिटेल्स अपने टेंथ क्लास की मार्कशीट को देख के फिल करें और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखें कि आप फ्यूचर में इसमें किसी भी प्रकार से संशोधन नहीं कर पाएंगे, तो भाई दो बार चेक कर लेना, गलत कुछ भी मत भरना।
इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। आपको यहाँ पे अपनी क्लास का लेवल सेलेक्ट करना है। अब जैसे ही आप इस सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यदि आप Level 1st के लिए एग्जाम देना चाहते हैं तो आप इसके सामने टिक मार्क करेंगे। यदि आप Level 2nd के लिए एग्जाम देना चाहते हैं तो आप इसके सामने टिक मार्क करेंगे। अगर मान लीजिए कि कोई अभ्यर्थी BSTC तथा बीएड दोनों कर रखा है और वो बोथ लेवल के लिए एग्जाम देना चाहता है तो वो बोथ लेवल के सामने टिक मार्क करेगा। तो जिसके लिए भी आप एग्जाम देना चाहते हैं आप उसके सामने टिक मार्क करेंगे। इतना करते ही आपकी जो टोटल फीस है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स पेमेंट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है आपको, तो आप सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे। आप कैश पेमेंट भी कर सकते हैं और आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। तो जिससे भी आपको पेमेंट करना है आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे अपने बैंक का नाम सेलेक्ट करेंगे जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो ध्यान रखिए आपको यहाँ पे BOB, HDFC तथा ICICI bank देखने को मिलेगा, लेकिन आगे यहाँ पे आपको SBI या सभी प्रकार के debit card, credit card, net banking के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो फिलहाल के लिए आप यहाँ पे किसी को एक को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद नेक्स्ट के बटन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाए, यानी यहाँ पे आपका ये चालान जनरेट हो चुका है। तो आप इस डिस्प्ले का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक बार के लिए, ताकि आपको यहाँ पे चालान नंबर याद रह सके। बाकी इसका स्क्रीनशॉट कोई ज़रूरी नहीं है। पेमेंट करने के लिए आपको इस पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर इस चालान में नीचे की ओर आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इस मेक पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताया था, आप नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड जिससे भी पेमेंट करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो आप जिससे भी पेमेंट कर रहे हैं आपको उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। Then friends आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भरना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना नाम टाइप कर देना है। अगर आप ICICI bank यानी जिस बैंक को आपने सेलेक्ट किया है उसी से पेमेंट करना चाहते हैं तो आप इसी को रखकर प्रोसीड now पे क्लिक करेंगे। यदि आप अदर बैंक से पेमेंट को करना चाहते हैं तो आप अदर बैंक को सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड now के बटन पर क्लिक कर देंगे। इतना करते ही फ्रेंड्स आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। आप जो चाहते हैं यहाँ पे नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं। आपको सभी तरह की नेट बैंकिंग की सुविधा यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद पे नाउ के बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद अपनी डिटेल्स को फिलअप करते हुए आपको यहाँ पे इस पेमेंट को करना है। बशर्ते आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप जब ये पेमेंट कर रहे हैं तो आप इस पेज में किसी भी प्रकार से छेड़छाड़ नहीं करेंगे जब तक कि आपका ये पेमेंट सक्सेसफुली नहीं हो जाता। पेमेंट सक्सेसफुली होने के बाद फ्रेंड्स आप रिडायरेक्ट करते हुए आपको फिर रिसिप्ट के पेमेंट पर ले जाएगा। तो यहाँ पे आपके सामने ये रिसिप्ट आपकी शो हो जाएगी। आप इस रिसिप्ट को यहाँ पे प्रिंट बटन पर क्लिक करके प्रिंट आउट ले सकते हैं। प्रिंट लेने के लिए आप यहाँ पे प्रिंट रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे पीडीएफ का ऑप्शन आएगा। आपको सिंपली इस पीडीएफ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इन थ्री लाइंस पर क्लिक करते हुए उस अकाउंट को सेलेक्ट करना है, जीमेल अकाउंट को जहां पे आप इसको सेव करना चाहते हैं, और सिंपली आपको माई ड्राइव पे क्लिक करना है। जैसे ही आप माई ड्राइव पे क्लिक करेंगे यहाँ पे सेव का बटन नीला होगा, आपको सिंपली इस सेव बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पुनः बैक करते हुए उस पेज पर आ जाना है जहां से आपने फॉर्म को भरना स्टार्ट किया था। अब पुनः फ्रेंड्स आपको REET 2021 के लिंक पर क्लिक करना है, आपके सामने वही इंटरफेस आएगा। अब आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना चालान नंबर, उसके बाद मदर नेम और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करते हुए आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। चालान नंबर अभी अभी आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया है उसमें आपको देखने को मिलेगा। सभी डिटेल्स को भरने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। Then friends आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ तथा अपने सिग्नेचर का फोटोग्राफ अपलोड करना है। तो आप ध्यान रखें, आप यहाँ पे अपना फोटोग्राफ अपलोड करेंगे उसकी मैक्सिमम साइज़ आपकी सौ के बी होनी चाहिए। साथ ही आप यहाँ पे अपने सिग्नेचर का फोटोग्राफ अपलोड करेंगे, इसकी मैक्सिमम साइज़ पचास के बी होनी चाहिए। आप अपना सिग्नेचर सफ़ेद कागज़ पर काले पे, पेन की सहायता से करेंगे और साथ ही आपका फोटोग्राफ रंगीन होना चाहिए। तो आप इन दोनों को चूज फाइल पर क्लिक करके अपलोड कर देंगे। अब भाई किसी को पता नहीं है कि गुरुजी कैसे करते हैं मोबाइल से इस फोटोग्राफ को रिसाइज या फिर रिड्यूस, यानी दो एम बी के फोटोग्राफ को सौ के बी का कैसे बनाते हैं, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, वहां पे एक अलग से वीडियो देखने को मिल जाएगा। सिंपली उस वीडियो को देख लेना, आपका काम हो जाएगा। फोटोग्राफ तथा सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस शो होता है, तो आपको दिक्कत नहीं लेनी है। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते ही आपका फोटोग्राफ तथा सिग्नेचर आपको शो हो जाएगा। इसका मतलब यही है कि ये अपलोड हो चुका है, तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। आपका फोटोग्राफ तथा सिग्नेचर आपको यहाँ पे शो हो जाता है। आपको इन्हें अच्छे से चेक कर लेना है कि भाई आपका ही फोटोग्राफ है और आप ही का सिग्नेचर है। अगर नहीं है तो आप यहाँ पे दोबारा री अपलोड कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे बिल्कुल संतुष्ट हैं कि भाई एकदम सही से अपन ने यहाँ पे अपलोड कर दिए हैं, तो अब आप यहाँ पे अपनी डिटेल्स को फिलअप करना स्टार्ट करेंगे। आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम सब यहाँ पे आएगा। आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपनी वैवाहिक स्थिति को सेलेक्ट करना है। जो भी है सिंगल, मिंगल, डिंगल जो भी है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद आपका यहाँ पे हस्बैंड नेम आपको टाइप करना है। अगर आप एक वैवाहिक अपने फीमेल हैं तो आप यहाँ पे अपना हस्बैंड नेम टाइप करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना धर्म सेलेक्ट करना है, जो भी आपका धर्म है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर टाइप करना है।
ध्यान रखिए यहाँ पे ये ऑप्शनल जानकारी है, अगर आप भरना चाहते हैं तो भरें, अन्यथा कोई ज़रूरी नहीं है। बस स्टार वाली जो भी जानकारी है वो आपको निश्चित रूप से यहाँ पे भरनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस टाइप करना है, तो आप यहाँ पे अपने एड्रेस को टाइप करेंगे अच्छे से और उसके बाद आपका जो भी पोस्ट ऑफिस लगता है आप उस पोस्ट ऑफिस को यहाँ पे लिखेंगे। देन फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपनी स्टेट को सेलेक्ट करना है। अगर आप राजस्थान से तो आप यहाँ पे राजस्थान को सेलेक्ट करेंगे और अदर स्टेट से तो आप यहाँ पे अदर स्टेट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप आते हैं आपको उसको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एरिया कोड दर्ज करना है। देन फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना वैलिड ईमेल आईडी टाइप करना है और उसके पश्चात अगर आपके पास कोई फ़ोन नंबर है तो आप इसको टाइप करें, अन्यथा आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे अपना एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर यानी अन्य आपके भाई का, पिताजी का मोबाइल नंबर दे सकते हैं। देन फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट करना है, जिस भी कैटेगरी से आप आते हैं आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद अगर आप दिव्यांग में आते हैं तो आप इसको यस करेंगे और इससे संबंधित अन्य डिटेल्स को आप यहाँ पे देंगे, अन्यथा आप इसको नो रहने देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स नेशनलिटी में आप इंडियन को सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपकी नेशनलिटी है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप राजस्थान की मूल निवासी हैं तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा आप इसको नो करेंगे। और अगर आप यहाँ पे नो करते हैं तो आप यहाँ पे अपना होम स्टेट तथा होम डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे, जो भी आपका यहाँ पे होम स्टेट है आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे राजस्थान को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद गृह ज़िले को अपन यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि जोधपुर को अपन यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यदि आप एक्स सर्विस मैन हैं तो आप यहाँ पे यस करें, अन्यथा इसको नो करें। यदि आप यहाँ पे देन फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपने एग्जाम सेंटर की चॉइस देनी होगी, तो आपको यहाँ पे एग्जाम डिवीज़न का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इससे डरना नहीं है, आपको सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ये एग्जाम डिवीज़न देखने को मिलेगी। तो आपके नज़दीकी जो रहता है आपको उसको सेलेक्ट करना है। जैसे तो अपन तो जोधपुर से ही हैं तो अपन जोधपुर को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद आपके यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर के ऑप्शन आपको देने होंगे कि भाई आपको यहाँ पे जोधपुर से संबंधित डिवीज़न में कहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर दिया जा सकता है। तो जो भी आपकी चॉइस है आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। देन फ्रेंड्स एक बार फिर से आपको यहाँ पे एग्ज़ाम डिवीज़न को सेलेक्ट करना है जो भी आपके नज़दीकी है, और उसके बाद आपको यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर को सेलेक्ट करना है जहाँ पे आप यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर रखना चाहते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आपको अपने एग्ज़ाम सेंटर की चॉइस को यहाँ पे फिलअप करना है। आपका Level 2nd यहाँ पे ऑटो सेलेक्टेड आएगा, यानी जो भी लेवल आपने सेलेक्ट कर रखा है वो ऑटो सेलेक्टेड आएगा।
अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपनी लैंग्वेज के माध्यम को देना है, यानी फर्स्ट लैंग्वेज में आप कौन सा सब्जेक्ट रखना चाहते हैं और सेकंड लैंग्वेज में आप कौन सा सब्जेक्ट रखना चाहते हैं। तो आप इसको बड़े अच्छे से, बड़े ही सावधानी के साथ फिल कीजिएगा, क्योंकि आपके यहाँ पे कई सारे लैंग्वेज के ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो जो भी आप फर्स्ट तथा जो भी आप सेकेंड लैंग्वेज पे रखना चाहते हैं आप उसी क्रम में इनको फिल कीजिएगा। Then friends area of specialization यानी क्षेत्र विशेषता में जैसे ही आप सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे तो अब भाई आप यदि साइंस मैथ के टीचर बनना चाहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट करें, एसएसटी के बनना चाहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट करें और अन्य किसी सब्जेक्ट के बनना चाहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे। तो जो भी आप यहाँ पे साइंस मैथ के तो साइंस मैथ को सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपके REET 2017 में यदि आप अपेयर हुए तो आप यहाँ पे यस करेंगे, अन्यथा आप इसको नो रहने देंगे। अगर यस करते हैं तो आप उसकी डिटेल्स भी देंगे कि भाई आपका रोल नंबर क्या था, साथ ही आपका रिजल्ट क्या रहा था। तो जो भी है आप यहाँ पे इसको क्लियर करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। अब भाई यहाँ पे आपको अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को देना है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है अपनी सेकेंडरी की क्वालिफिकेशन को देना है, यानी ईयर को, और उसके बाद बोर्ड को, और उसके बाद आपके अधिकतम अंक कितने हैं, आपने अंक कितने प्राप्त किए और आपके कितने प्रतिशत रहे। उसके बाद ट्वेल्थ में यही सेम, आपने किस वर्ष पास की, आपका बोर्ड कौन सा था, आपके संकाय कौन सा था यानी सब्जेक्ट कौन सा था, और साथ ही अधिकतम अंक आपने कितने प्राप्त किए और आपके प्रतिशत कितने रहे। सेम आपके यहाँ पर ये ग्रेजुएशन में रहेगा, आपके यहाँ पे ईयर कौन सा था, आपने किस यूनिवर्सिटी से किया, कौन सा यहाँ पे आपके सब्जेक्ट था, उसके बाद अधिकतम अंक आपने कितने प्राप्त किए और आपके प्रतिशत कितने बने। तो मैं यहाँ पे एक फील करके आपको दिखा रहा हूँ, बाकी दोनों आप यहाँ पे अच्छे से फील कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टेंथ का यहाँ पे आपको फील करके दिखा रहा हूँ। 2011 में बोर्ड है अपने आरबीएससी, तो हम यहाँ पे आरबीएससी को सेलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले ईयर को सेलेक्ट करें, उसके बाद जो भी आपका बोर्ड है आप उसको सेलेक्ट करें, उसके बाद सेलेक्ट फैकल्टी को आप सेलेक्ट करें जो भी आपका साइंस है। उसके बाद आप यहाँ पे टोटल नंबर को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे लिखेंगे जितने नंबर आपके यहाँ पे आए हैं, और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे जैसे ही इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे आपका परसेंटेज आपको यहाँ पे ऑटो शो हो जाएगा। और अंत में फ्रेंड्स अगर आपने यहाँ पे पीजी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप उसकी भी डिटेल्स इसी तरह से, यानी किस वर्ष किया, किस यूनिवर्सिटी से किया, आपका सब्जेक्ट क्या था, कितने मार्क्स अधिकतम थे, आपके कितने आए और परसेंटेज ऑटो सेलेक्टेड हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस को देंगे, यानी बीएसटीसी कर रखें तो बीएसटीसी को, और अगर बीएड कर रखें तो आप बीएड के बारे में यहाँ पे जानकारी देंगे। अब बीएड में भी आपने बीएड कौन सा कर रखा है, यानी आप जैसे ही सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको डीएलएड कर रखा है, बीएड एक ईयर कर रखा है, बीएड दो ईयर कर रखा है, बीएलएड कर रखा है, बीएड बीएड कर रखा है, बीएससी बीएड बीएड जो भी आपने कर रखा है आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स बोर्ड और यूनिवर्सिटी में आप बोर्ड या यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट करेंगे जिस भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से आपने ये बीएड किया है।
और उसके बाद फ्रेंड्स आपने जिस वर्ष बीएड किया है आप उस वर्ष को सेलेक्ट करेंगे भाई, जिस भी वर्ष आपने बीएड किया। अगर फ्रेंड्स आपका बीएड कंप्लीट है तो आप यहाँ पे रिजल्ट स्टेटस में लिखेंगे पास्ट और उसके बाद आप यहाँ पे आगे की डिटेल्स भरेंगे, अधिकतम अंक और आपके कितने अंक आए और कितने प्रतिशत बने। अगर फ्रेंड्स अगर आप अपेयरिंग स्टूडेंट हैं तो आपको यहाँ पे अपेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। अब जो भी विद्यार्थी फ्रेंड्स अपेयरिंग यानी इस वर्ष यहाँ पे बीएड कर रहे थे 2019-20 सेशन में, यानी फाइनल ईयर में थे 2020 के सेशन में, वे विद्यार्थी अपेयरिंग को ही सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि वो किसी भी प्रकार का विवरण यहाँ पे नहीं देंगे। अगर आप यहाँ पे विवरण देते हैं तो यहाँ पे जैसे ही आप परसेंटेज पे क्लिक करेंगे आपको पास्ट यहाँ पे शो हो जाएगा। That's mean आपको यहाँ पे कुछ भी फील नहीं करना है, फील हो रहा है तब भी आपको यहाँ पे कुछ भी फील नहीं करना है। ये केवल उन्हीं के लिए हैं जो यहाँ पे पास कैंडिडेट हैं। उसके बाद पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन पर राइट क्लिक करना है, फिर से डिक्लेरेशन पे राइट क्लिक करना है, फिर से डिक्लेरेशन पे राइट क्लिक करना है और अगर आपने सारी डिटेल्स को सही फिल किया है तो आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देंगे। और साथ ही आपको यहाँ पे अपना एक बॉडी मार्क ज़रूर से लिख लेना है, पहचान चिन्ह के आधार पर इसको लिखना ज़रूरी है क्योंकि ये स्टार में है आपके, तो मोल ऑन निक जो भी है आपके वो आप यहाँ पे बॉडी मार्क लिख सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नीचे डिक्लेरेशन पे राइट क्लिक करते हुए पूरे फॉर्म को एक बार अच्छे से चेक कर लेना है और अगर सही भर रखा है तो आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करते ही पुनः वेरीफाई का ऑप्शन आएगा। आपने अगर अपने फॉर्म को वेरीफाई कर दिया है तो आपको यहाँ पे ओके पर क्लिक कर देना है। Then friends आपकी एप्लीकेशन का प्रीव्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपको इसको अच्छे से चेक कर लेना है। भाई अपेयरिंग विद्यार्थी को दिक्कत नहीं लेनी है क्योंकि यहाँ पे 2021 आ रहा है, 2019-20 के विद्यार्थी हैं वे यहाँ पे 2021 को देख के दिक्कत ले सकते हैं, तो दिक्कत नहीं लेनी है। ये ऑटोमेटिकली आपके 2021 आ रहा है क्योंकि इस बार आपके ये 2021 वर्ष हो चुका है। अब अगर आप एडिट करने के लिए बैक लेते हो ना तो आपको ध्यान रखना है कि जैसे ही आप बैक लोगे ना तो फिर से आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट चूज़ करने को बोलेगा, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपको एक बार अपने स्टेट को चेंज करना है, ऑटोमेटिकली आपके डिस्ट्रिक्ट के नाम ओपन होने लग जाएंगे, नहीं तो आपके डिस्ट्रिक्ट के नाम यहाँ पे आपको ओपन होते नहीं दिखाई देंगे। तो आपको इस एप्लीकेशन प्रीव्यू पर फिर से आ जाना है वेरीफाई करते हुए और अच्छे से यहाँ पे सारे को I agree पर क्लिक करते हुए आपको नीचे सेव बटन पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स आप इस डिटेल्स को अच्छे से चेक करके ही यहाँ पे सेव के बटन पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप सेव के बटन पर क्लिक करेंगे आपका फाइनली अंतिम प्रिंटआउट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा।
पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिएगा, प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे पीडीएफ के ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे इन थ्री लाइंस पर क्लिक करके उस जीमेल को सेव कीजिएगा, उस जीमेल को सेलेक्ट कीजिएगा जिसमें आप इस पीडीएफ को सेव करना चाहते हैं। उसके बाद माई ड्राइव पे क्लिक करना है। माई ड्राइव पे क्लिक करते ही नीला बटन हो जाएगा ये सेव का आपके, और इस सेव के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस सेव के बटन पर क्लिक करेंगे, डिस्प्ले को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है, यहाँ पर फाइल रिज्यूम में चली जाएगी, तो आपको यहाँ पे इस अपलोड को पोस्ट न करके रिज्यूम कर देना है। आपको उस जीमेल अकाउंट को ओपन करना है जहां के ड्राइव में आपने इस फाइल को सेव किया है। उसके बाद इन थ्री डॉट्स पर क्लिक करना, डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहां से आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी भाई ज़िंदगी भर के लिए आपके इस जीमेल अकाउंट के ड्राइव में ये आपका एप्लीकेशन प्रिंट आउट रहेगा। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे पुनः होम बटन पे क्लिक कर देना है, आप डायरेक्टली उस होम बटन पे आ जाएंगे। अब फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पे रीप्रिंट करना है इसको तो आप यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। अगर आपका पेमेंट स्टेटस आपको चेक करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर या चालान नंबर फॉरगेट करके कर सकते हैं। और साथ ही REET का सिलेबस आप चाहें तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, और आप चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में क्लिक कर इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल इजी है, यहाँ पे आपका सिलेबस भी आ चुका है और इससे संबंधित अलग से आपको वीडियो उपलब्ध हो जाए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा, जिससे REET 2021 से संबंधित हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन समय रहते आपको मिल सके। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।